जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के वन लाइनर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, अपभ्रंश के प्रथम महाकवि हैं, तो कौन है अपभ्रंश के प्रथम महाकवि? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है स्वयंभू। स्वयंभू आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए कि अपभ्रंश के प्रथम ऐतिहासिक वैयाकरण है, तो कौन है ये आपके लिए बताना है। यहाँ पर अपभ्रंश के प्रथम ऐतिहासिक वैयाकरण, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर हेमचंद्र, आपका राइट आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है हिंदी के प्रथम कवि, हिंदी के प्रथम कवि कौन है ये आपके लिए बताना है। सरहपा आपका यहाँ पर राइट आंसर है। हिंदी के प्रथम कवि जो है वह सरहपा है। कौन है? सरहपा है, और जो ये सरहपा है नौवीं सदी के कवि हैं, तो ये आपके लिए याद रखना है। अगला क्वेश्चन है क्या है, हिंदी में दोहा चौपाई का सर्वप्रथम प्रयोग किया है, तो हिंदी में जो दोहा चौपाई का सर्वप्रथम प्रयोग किया है सरहपा ही ने किया है। किसने? सरहपा आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है, ये क्वेश्चन जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो हिंदी की जो प्रथम रचना है वह कौन सी है, तो श्राविकाचार आपका यहाँ पर राइट आंसर है। श्राविकाचार जो है देवसेन कृत है ये, और हिंदी की प्रथम रचना है। अगला क्वेश्चन है हिंदी साहित्य की प्रथम रचना, तो देखिए हिंदी यहाँ पर देखिए हिंदी की प्रथम रचना श्राविकाचार देवसेन कृत है, और हिंदी साहित्य की प्रथम रचना कौन सी है, पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई, ये आपके लिए याद रखना है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है, हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य है, तो प्रथम महाकाव्य बताना है हिंदी साहित्य का, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो हिंदी साहित्य का प्रथम महाकाव्य जो है वह पृथ्वीराज रासो है। कौन सा? पृथ्वीराज रासो। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा गया है हिंदी काव्य में प्रथम बारह मासा वर्णन हुआ है, तो हिंदी काव्य में जो प्रथम बारह मासा वर्णन हुआ बीसलदेव रासो आपका सही आंसर यहाँ पर होगा, बीसलदेव रासो राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है किसी भारतीय भाषा में रचित इस्लाम धर्मावलंबी कवि की प्रथम रचना कौन सी है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा संदेश रासक अब्दुल रहमान आपका यहाँ पर सही आंसर है। जो संदेश रासक है अब्दुल रहमान जी की है, है आपके लिए रखना है प्रथम रचना। अगला क्वेश्चन क्या है, तो देखिए हिंदी के प्रथम गीतकार हैं, हिंदी के प्रथम गीतकार पूछा है आपसे, तो आपका जो राइट आंसर है वह है आपका राइट आंसर विद्यापति। कौन है? विद्यापति आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी में सर्वप्रथम जो मुकरियों की शुरुआत की थी वह किसने की थी, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। हिंदी में सर्वप्रथम मुकरियों की जो शुरुआत की थी वह अमीर खुसरो ने की थी। किसने? अमीर खुसरो आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, हिंदी की आदि कवित्री किसे कहा जाता है? तो ये आपके लिए बताने क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर, तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह है मीराबाई। मीराबाई आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। मीराबाई जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए, कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे प्रसिद्ध काव्य कौन सा है? तो कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे प्रसिद्ध जो काव्य है वह सूरसागर, सूरदास कृत सूरसागर आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राम भक्ति का सबसे प्रसिद्ध काव्य कौन सा है? तो यहाँ पर अभी कृष्ण भक्ति से पूछा था, अब यहाँ पर आपके लिए राम भक्ति का बताना सबसे प्रसिद्ध काव्य कौन सा है? तो रामचरितमानस तुलसीदास जी का रामचरित मानस आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भक्ति हाँ भक्ति काल को काव्य का स्वर्ण युग घोषित करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो वह कौन है? तो आपका राइट आंसर है जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए, रीति काव्य का सर्वप्रथम ग्रंथ है। रीति काव्य का सर्वप्रथम ग्रंथ कौन सा है? क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर बताना है। तो हित तरंगिणी कृपाराम का ये जो है राइट आंसर आपका यहाँ पर है। खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि कौन मानी जाती हैं? खड़ी बोली के प्रथम स्वच्छंदतावादी जो कवि मानी जाती हैं वह श्रीधर पाठक मानी जाती हैं। श्रीधर पाठक आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है ये आपके लिए बताना है। तो खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है वह है प्रिय प्रवास हरिऔध जी का। प्रिय प्रवास हरिऔध जी का ये है और खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य। अगला क्वेश्चन है, छायावाद की प्रथम कृति कौन सी है? छायावाद की प्रथम कृति बताना है और आपका राइट आंसर है झरना। झरना आपका राइट आंसर है। 1918 में प्रसाद की ये है छायावाद की प्रथम कृति मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, मुक्त छंद का प्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? तो मुक्त छंद का प्रथम प्रयोगकर्ता जो है वह कौन है? निराला। जूही की कली आपका यहाँ पर सही आंसर है, इसमें प्रयोग किया गया है। तो मुक्त छंद का प्रथम प्रयोगकर्ता जो है निराला आपका राइट आंसर यहाँ पर है। निराला की प्रथम कविता है, निराला जी की प्रथम कविता तेईस का सही आंसर होगा जूही की कली सोलह सौ सॉरी उन्नीस सौ सोलह उन्नीस सौ सोलह में प्रकाशन हुई निराला की प्रथम कविता है जूही की कली। अगला क्वेश्चन, प्रयोगवाद शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया है? प्रयोगवाद शब्द जो है इसका प्रथम प्रयोग जो किया है वह किसने किया है ये आपके लिए बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर नंददुलारे वाजपेयी आपका राइट आंसर होगा। नई कविता का नाम दिया, नई कविता का नाम दिया है किसने दिया? नई कविता नाम दिया है तो ये नाम किसने दिया है ये आपके लिए बताना है। तो अज्ञेय, अज्ञेय ने ये नाम दिया है नई कविता। अगला क्वेश्चन है, अज्ञेय की प्रथम भाग काव्य कृति कौन सी है? अज्ञेय की प्रथम काव्य कृति यहाँ पर आपके लिए बताना है, तो 26 का सही आंसर है आपका यहाँ पर भग्नदूत। भग्नदूत आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, हिंदी का प्रथम उपन्यास आपसे पूछा है तो परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास कृत है। परीक्षा गुरु ये हिंदी का प्रथम उपन्यास है, परीक्षा गुरु और लाला श्रीनिवास दास का ये, ये उपन्यास है। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद का मूल रूप से हिंदी में लिखित प्रथम उपन्यास कौन सा है? प्रेमचंद का मूल रूप से हिंदी में लिखित प्रथम उपन्यास जो है वह कायाकल्प है। उन प्रकाशन इसका 1926 में हुआ था, तो कायाकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। इलाचंद जोशी का प्रथम उपन्यास कौन सा है ये आपके लिए बताना है, उनतीस का राइट आंसर। तो उनतीस का सही आंसर है इलाचंद जोशी जो है इनका प्रथम उपन्यास है वह है घृणामयी। घृणामयी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर तीस है और ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। भगवती चरण वर्मा का प्रथम उपन्यास चित्रलेखा है। कौन सा है? चित्रलेखा। अज्ञेय का प्रथम उपन्यास पूछा है आपसे, अज्ञेय जी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो शेखर एक जीवनी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। शेखर एक जीवनी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, रेणु का प्रथम उपन्यास कौन सा है? तो रेणु जी जो हैं इनका प्रथम उपन्यास बताना है, तो बत्तीस का जो सही आंसर है आपका यहाँ पर बत्तीस का राइट आंसर होगा मेला आंचल। मेला आंचल आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, निर्मल वर्मा का प्रथम उपन्यास कौन सा है? क्वेश्चन नंबर तैंतीस का राइट आंसर बताना है, तो निर्मल वर्मा जी जो हैं इनका प्रथम उपन्यास है बेदिन। कौन सा है? बेदिन आपका यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी का प्रथम मौलिक कहानी, हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी बताना है तो कौन सी है? हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी इंदुमती आपका राइट आंसर है किशोरी लाल जी की, इंदुमती किशोरी लाल जी की। अगला क्वेश्चन, हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका कौन है? तो हिंदी की प्रथम कहानी लेखिका आपसे पूछा गया है, तो आपका राइट आंसर है बंग महिला। बंग महिला आपका राइट आंसर है राजेंद्र बाला घोष। बंग महिला राजेंद्र बाला घोष कहानी इनकी थी दुलाई वाली। कौन सी थी? दुलाई वाली इनकी कहानी थी और प्रथम कहानी लेखिका है हिंदी की बंग महिला दुलाई वाली। अगला क्वेश्चन क्या है, तो प्रसाद की प्रथम कहानी इनमें से कौन सी है? तो प्रसाद जी की कहानी बताना है तो ग्राम, ग्राम आपका राइट आंसर 1911 में जो है यह प्रकाशित हुई थी इंदु पत्रिका में। इंदु पत्रिका याद रखना है। प्रेमचंद की प्रथम कहानी है तो प्रेमचंद जी की जो प्रथम कहानी है वह पंच परमेश्वर, ये कब इसका प्रकाशन काल है 1916, 1916 इसका राइट आंसर होगा प्रकाशन काल। अगला क्वेश्चन है निर्मल वर्मा का प्रथम कहानी संग्रह किस कौन सा है? निर्मल वर्मा का पूछा है तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर परिंदे। क्या है राइट आंसर? परिंदे आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कमलेश्वर का प्रथम कहानी संग्रह है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का राइट आंसर, कमलेश्वर का प्रथम कहानी संग्रह कौन सा है? तो आपका राइट आंसर है, क्या है राइट आंसर? राजा नरवसिया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस आपसे पूछा है, हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक भारतेंदु ने माना है। तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर नहुस गोपाल चंद। जो नहुस गोपाल चंद जी का ये जो है नाटक है, मौलिक नाटक, हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक माना है भारतेंदु जी ने नहुस को गोपाल चंद जी का यह है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में आपके लिए बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।